नमस्कार, हमारे खास कार्यक्रम Paryawaran दर्शन में आप तमाम दर्शकों का बहुत स्वागत है और आपके साथ मैं हूँ देवाशीष कुमार। आज इस खास कार्यक्रम में हम बात करने जा रहे हैं Paryawaran से जुड़े तमाम जो भी चीज़ होती हैं, Paryawaran क्यों महत्वपूर्ण है हमारे जीवन में और Paryawaran को लेकर आपके मन में जो भी प्रश्न है उन तमाम प्रश्नों के उत्तर जो हैं आज हम आपको बताने जा रहे हैं। जी हाँ, हम आपको बता दें कि जीवन में Paryawaran जो है वो बहुत महत्वपूर्ण है। जिस तरह से हमें सांस लेना महत्वपूर्ण है, उसी आधार पर Paryawaran का भी होना हमारे जीवन में, हमारे धरती पर बहुत महत्वपूर्ण है। और इसी तमाम चीज़ों को लेकर 5 जून को जो है वो Paryawaran दिवस मनाया भी जाता है। जी हाँ, और इसी कार्यक्रम में आज इन तमाम यानी कि Paryawaran से जुड़े तमाम प्रश्नों के उत्तर देने के लिए हमारे साथ खास मेहमान जुड़े हैं। हमारे साथ किशोर कुमार जी हैं। आज हम उनसे जानने की कोशिश करेंगे Paryawaran क्या है, Paryawaran का महत्व क्या है और Paryawaran हमारे जीवन में कितना इंपॉर्टेंट रखता है। सबसे पहले तो किशोर जी, बहुत स्वागत है हमारे इस खास कार्यक्रम में आपका।
नमस्कार। नमस्कार।
जी सर, मेरा सबसे पहला सवाल आपसे यही रहेगा और लोग भी यही जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर Paryawaran है क्या, ये आप हमारे दर्शकों को एक सरल शब्दों में समझाइए।
जी। बहुत ही सरल शब्द में अगर कहा जाए तो Paryawaran दो शब्द के संयोजन से बना है, परि और आवरण।
जी।
परि यानी हमारे आसपास की जितनी चीज़ें हैं, चाहे वो लिविंग हो यानी जीवित हो या मृत हो, या जितनी सारी चीज़ें हैं वो हमारे लिए आसपास की तमाम सारे Paryawaran में हमारे आयाम ये आ जाते हैं। नदी, तालाब, पेड़, वृक्ष, जीव जंतु, पशु पक्षी, कीट फतिंगे, सभी कुछ।
हम्म।
अब अगर मैं बात करूँ तो Paryawaran की ऐसी समस्या जो सबसे पहले आई और हमारे यूएन से लेकर तो तमाम तरह की ये Paryawaran दिवस, अंतर्राष्ट्रीय Paryawaran दिवस, जिसकी बहुत आपने अच्छे ढंग से बताया कि 5 जून को जो मनाया जाता है, इसकी आवश्यकता संभवतया 1968 से इसकी नींव आई, जब कुछ एक हमारे सामाजिक चिंतकों विभिन्न अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे जो सोच थी वो ये होना शुरू हुआ कि ये जो अभी हमारी तकनीक जितना टेक्नोलॉजी बढ़ रहा है, इंजीनियरिंग बढ़ रहा है, उसके साथ हमारी चीज़ें तारतम्यता कैसी रह रही।
जी। हम्म। हम्म।
अगर आप याद करें तो उसी समय से शुरुआत हुआ कि उन्नीस सौ मेरे ख्याल से तिहत्तर के आसपास आया होगा ऑयल क्राइसिस,
जी। जी।
और जो जीवाश्म वाले ईंधन की जो बात हुई कि ये ख़त्म हो रहे हैं, ये तरह तरह की चीज़ें कि अगर ये इस तरह से जो बहुत बाद में आकर करके फिर हमारे इक्कीसवीं सदी से पहले का शुरुआत हो गया, जिसे हम लोग sustainable development, millennium sustainable development goals बने कि हम अब विकास की परिभाषा कैसी हो।
जी।
अगर देखा जाए तो ये जो ग्रोथ और डेवलपमेंट का जो डिबेट है कि जिसमें सिर्फ हम बढ़ रहे थे, लेकिन वो बढ़वार नहीं जब हमारी सामाजिक और प्राकृतिक तारतम्यता बरकरार रहती है तब हम विकास कहते हैं।
हम्म। विकास कहते हैं जी।
तो आप ये चीज़ महसूस करेंगे अपने आप में कि कहीं न कहीं हमारी चीज़ों में जो बहुत सारी घटनाएँ होने लगी है कि कहीं-कहीं अत्यधिक वृष्टिपात है, कहीं बादलों का फटका, और ख़ास करके पिछले चार पाँच सालों से अगर देख रहे होंगे तो ठनका और बिजली गिरने का ये जो सिलसिला है और बाढ़ की जो सिलसिला है, क्योंकि बादल के फटने से जो है आप हर बार ये देख रहे हैं कि इस बार के बादल फटे सिर्फ, तो ये कहीं न कहीं जो हमारी दुर्दशा है और हमारी, तो ये चीज़ों को जोड़ने के लिए जो हो गया कि हमारे विकास कैसे हों, हमारे विकास की अवधारणाओं में सतत परिवर्तन लाने की ज़रूरत है, जो कि हम अपने प्रकृति सम्मत चीज़ों को ही करें।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। सर, आप विकास की बात कर रहे हैं, मेरा अगला सवाल भी आपसे इसी से रिलेटेड है कि Paryawaran और विकास, ये दोनों विषय जो है वो कितना महत्वपूर्ण है हमारे लिए?
देखिए, ये दोनों एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री सप्लीमेंट्री दोनों हैं।
जी।
अगर हम विकास करते हैं तो हमारे प्राकृतिक वातावरण पूरी तरह से Paryawaran हमारे लिए अच्छा हो, हमारा टेम्परेचर हाई नहीं हो, हमारे अतिवृष्टि नहीं हो, अल्पवृष्टि नहीं हो।
हम्म।
तो इन चीज़ों को निभाने का भी विकास के उस आयाम को ज़रूरी है कि हम उन चीज़ों को ज़रूर ध्यान में रखें।
जी।
इस कड़ी में मैं सबसे पहले आपको बताना चाहूँगा कि हर बार एक चिंता व्यक्त की जाती है कि हम इतना ज़्यादा हरियाली खोते जा रहे हैं, फॉरेस्ट कवर हमारा ख़त्म हो रहा है
हम्म, बिल्कुल ख़त्म हो रहा है जी।
और कार्बन उत्सर्जन इतना ज़्यादा है, ओजोन लेयर का डिप्लीशन है, ओजोन लेयर में छेद हो रहा है। तो ये चीज़ें जो आ रही है, इन चीज़ों को हम कैसे मेंटेन करें? तो एक दूसरे की तारतम्यता होती है कि भाई हमारे पृथ्वी का तापक्रम बढ़ रहा है, तो तापक्रम बढ़ने के लिए उसमें कार्बन डाइऑक्साइड का सबसे बड़ा रोल है। तो कार्बन डाइऑक्साइड जाहिर सी बात है कि हम जितने ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ को बचा सकें, संरक्षित रख सकें और पेड़ों को और संख्या बढ़ाएं, प्रति व्यक्ति प्रति अनुपात और हमारे पेड़ों का बढ़े और वो पेड़ जो हमारे लिए अच्छे ढंग से, क्योंकि हमारी अपनी भारतीय संस्कृति में ये चीज़ रही है कि हम पेड़ों को बहुत पूजते हैं और पेड़ों की महत्ता है कि किन पेड़ों को किस जगह होना चाहिए, हमारे आवासन के आसपास का जो परिधि हो उसके आसपास कौन से पेड़ होने चाहिए कौन से नहीं।
हम्म। बढ़ाएं, जी। हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
ये कहीं ना कहीं हमारी अपनी संस्कृति और हमारी अपनी दायित्व को समग्रता में लेने की ज़रूरत होती है।
हम्म।
एक चीज़ यहाँ पे मैं निश्चित तौर पे कहना चाहूँगा कि हमारा जो बर्ताव है वो कहीं ना कहीं इस ढंग से हो कि हम अपने प्राकृतिक संसाधनों को ज़्यादा से ज़्यादा संरक्षित कर सकें। अगर आप देखेंगे तो आप सड़क किनारे बहुत सारे चलते होंगे तो वन विभाग के कुछ एक जगहों पे आपको दिखता होगा कैंपा।
जी। हम्म।
अगर कैंपा की बातें करें तो वो सीधा सीधी है कि कंपनसेटरी एफॉरेस्टेशन अलायंसेस, क्योंकि जो हम चाहे बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर जितने, चाहे सड़क हो, ब्रिजेज हो, ये सारी चीज़ें जो लाते हैं तो कहीं ना कहीं हम पेड़ को काटते हैं और Paryawaran को क्षति करते हैं।
हम्म। जी। हम्म।
उस क्षति की प्रतिपूर्ति हम उसके लिए उसी प्रोजेक्ट कॉस्ट में एक पोर्शन होता है कि ताकि हम और Paryawaran के आयाम को इसमें समाहित कर सकें और Paryawaran को बेहतर कर सकें।
हम्म। हम्म। सर, इन दोनों विषयों के बारे में हम इस वक्त जो चर्चा कर रहे हैं, तो मेरा सवाल ये रहेगा सर कि इन दोनों विषयों को हम संतुलित कैसे कर सकते हैं? Paryawaran को हम संतुलित कैसे कर सकते हैं और साथ ही साथ जो दूसरा विषय है सर विकास, उसको हम संतुलित कैसे कर सकते हैं? ये भी हमारे दर्शक बहुत सारे समझने की कोशिश करेंगे। आप जैसे कि बता रहे हैं कि हमें Paryawaran को सुरक्षित रखने के लिए, Paryawaran को साफ सुथरा रखने के लिए पेड़ लगाने बहुत आवश्यकता है, तो क्या आज के समय में ये हो रहा है सर?
नहीं, अगर आप ये देखें तो अभी के दौर में सभी लोग का टारगेट है कि वन मिलियन ट्री, हम एक करोड़ पेड़ लगाएंगे।
हम्म।
क्यों? ये कहीं ना कहीं एक आवश्यकता है, क्योंकि हमने भी पेड़ों को काटा था और पेड़ के लिए जगह है। अगर आप पुरानी बातें देखेंगे, जहाँ भी रोड बनते हैं तो रोड के किनारे पेड़ लगाए जाते हैं।
पेड़ लगाए जाते हैं, जी।
ये सरकारी आयाम में हमारे ये समाहित रहता है और ये बहुत अच्छे रोड जो विकसित होते हैं उन रोडों पर, क्योंकि अगर ये चीज़ नहीं रहेगी तो हमें उसके कंपनसेशन में अगर हम Paryawaran को निगलेक्ट कहेंगे, अगर उसको छोड़ेंगे तो हमारे लिए बाकी विकास जो ग्रोथ की बातें हैं वो हम तो और ज़्यादा महँगा होता चला जाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे मैंने एक अभी बहुत छोटा सा, हम अपने इंफ्रास्ट्रक्चर के कारण कहीं न कहीं नदी के पर ब्रिजेज डालते हैं, तो जो पुल डालते हैं, पुल के आसपास की जगहों को वैसे ही विकसित करना है ताकि पानी का बहाव सुनिश्चित रहे, उसके आसपास की वनस्पति को कम से कम क्षति पहुँचे और जो क्षति पहुँचे उसकी प्रतिपूर्ति हम लोग अपने कृत्रिम तरीके से पुनः पुनर्जीवित कर सकें।
जी बिल्कुल। जी। हम्म। बहाव ठीक। हम्म। हम्म।
तो विकास और Paryawaran ये दोनों एक दूसरे के संपूरक हैं और ये दोनों में अन्योन्याश्रय संबंध है कि अगर अच्छा विकास चाहिए तो हर वक्त हमारे Paryawaran अच्छे होने चाहिए।
हम्म। जी। सर, अ, जिस तरह के आपने कहा कि अ, पेड़ों को नहीं काटना है, बिल्कुल वो सब सब हम अ, लोग जानते हैं कि अगर बेहतर Paryawaran चाहिए तो पेड़ों को नहीं काटना चाहिए। लेकिन सर, जिस तरह से अ, देश और दुनिया आगे बढ़ रहे हैं, इक्कीसवीं सदी के ओर हम हैं, दूसरे देश अ, हमसे कंपेयर करते हैं, तो ऐसे में Paryawaran को संरक्षित करते हुए हमें आगे बढ़ना है, इसके लिए आप क्या उपाय सुझाते हैं? आपके मन में क्या उपाय हैं कि हम उस चीज़ को भी नुकसान नहीं पहुंचाएँ, Paryawaran को भी नुकसान नहीं पहुंचाएँ और हमें आगे भी बढ़ना है?
हाँ, ये बड़े मज़ेदार सी बात है क्योंकि ये जो वैचारिक द्वंद्व होता है कि अगर हमें विकास चाहिए तो भाई Paryawaran.
जी।
सच्चाई ये है कि विकास का हमारा कहीं न कहीं ये आवश्यकता हो जाती है कि विकास हमारा तभी है जब हमारा ये सतत रहे, जिसे सस्टेनेबल डेवलपमेंट कहते हैं।
जी।
आपने ये अगर अपने आप में भी देखें कि विकास की परिभाषा में ही ये समाहित की गई है और मिलेनियम सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स का निश्चित किया है, जिसमें एक Paryawaran महत्वपूर्ण आयाम रहा है। अब बात यह होती है कि हमारा एक दायित्व है, अगर हम अपने पास जो भी लेते हैं उसकी प्रतिपूर्ति हमें प्रकृति में करनी चाहिए। ये एक हमारी आज प्राकृतिक दायित्व अपने आप में लेना है।
जी।
ये हर नागरिक के लिए आवश्यकता हो रही है। जैसे मैंने बताया कि इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स में जैसे ही आप लेते हैं तो वहाँ पर आपकी बातें उसमें कंपनसेशन की बातें हो जाती है कि Paryawaran के कंपनसेशन, व्यक्तिगत कंपनसेशन की बातें तो जाती है, लेकिन साथ-साथ Paryawaran के कंपनसेशन कैसे करते हैं, उसकी क्षतिपूर्ति कैसे करते हैं।
हम्म।
तो ये एक बहुत ही हमारा विजनरी आवश्यकता है सभी चीज़ों में।
निश्चित तौर पे आज हमारी आवश्यकताएँ बढ़ रही हैं। हमें कहीं न कहीं बहुत छोटी सी एक पहल है कि अगर हम पॉलीथीन को अपनी संस्कृति से थोड़ा दूर हटा दें,
हम्म, बिल्कुल।
हम वापस अपने चीज़ों में कपड़े के थैली लेकर चलने का आयाम अब आदत डाल में दें कि ये हमारी आदत रहेगी कि हम कभी भी बाज़ार जाएंगे, जो कुछ भी लाएंगे प्लास्टिक का थैला नहीं ले जाएंगे, प्लास्टिक के थैली में नहीं लाएंगे।
जी। हम्म। तो कपड़े के थैले में हम्म।
जितना से जितना ज़्यादा हो हम उसे दूर करेंगे। अगर कहा जाता है तो Paryawaran सुधार के आयाम में कहा जाता है three A R.
hmm.
Three R से संबंधित होता है कि रीयूज, पहले तो सबसे पहला चीज़ आ जाता है कि रिड्यूस, अपनी आवश्यकताओं को जितना कम कर सकते हैं।
कम कर सकते हैं, जी।
उसके बाद रिड्यूस के बाद आता है कि कम करें। दूसरा आयाम आता है रीयूज, उसे पुनः उपयोग में लाएं।
हम्म।
और तीसरा है रीजनरेट। निश्चित तौर पे अगर आप देखें कि हमारी परिपाटी खास करके बिहार में हर बार जो चीज़ें रहती थी कि ताड़ के गाछ बनाए जाते थे, क्योंकि घर के छत बनाने के लिए ताड़ के गाछ होते थे। हर बुज़ुर्ग अपने अपने समय में ये सोच कर कि उनका आने वाला नेक्स्ट जनरेशन वो कैसे फलों का रसास्वादन करेगा, तो वो कुछ एक कुछ एक वृक्ष लगाते थे।
बिल्कुल।
और हम अपने परिवार में ही ये देखते हैं कि ये चीज़ है कि हमारे दादाजी ने ये लगाया था तो हमारी तो एक बहुत अच्छे विचारक ने शायद बहुत अच्छी बातें कही है कि आज की दुनिया में जो हम जी रहे हैं तो संसाधनों का उपयोग ऐसा नहीं करें कि हमें अपने पूर्वजों से मिला है, हमें यह सोचकर करना है कि यह हम अपने आने वाले बच्चों का उधारी लेके कर रहे हैं।
हम्म। बिल्कुल।
तो ये है कि हम अपने आने वाले संतति के लिए कैसी दुनिया छोड़ करके जाना चाहते हैं।
बिल्कुल।
तो ये चीज़ें हैं जहाँ पर कि हम एक दूसरे को बहुत ही अपने आ, कहा जाए तो बहुत अच्छे विजन के साथ ही चल सकता है, तभी जो है सतत विकास रह सकता है।
विकास हो सकता है। सर, एक और सवाल आपसे जानना चाहेंगे कि आप लगातार जो हैं वो जल संचय का जो अभियान है, एक मुहिम कहें, उसको लगातार चला रहे हैं और कई बिहार के कई क्षेत्रों में जा जाकर आप जल को बचाने, जल को संचय करने का मुहिम चलाते हैं। तो ये हम भी इस कार्यक्रम के माध्यम से समझना चाहते हैं कि ये सर आप कैसे करते हैं और क्या है और क्यों है?
आ, ये बड़े मज़ेदार सा पहलू है कि अगर बिहार को देखते हैं तो बिहार एक तरफ बाढ़ होता है, दूसरी तरफ सुखाड़ रहता है। जो दक्षिण बिहार का क्षेत्र है उसमें बहुत सारे भूभाग रेन शैडो एरिया में आ जाते हैं।
बिल्कुल, जो सीमांचल का क्षेत्र है, कोसी का क्षेत्र है।
ये खास कर कर के औरंगाबाद, गया, जम्मू, नवादा, जमुई, बांका,
जी। हम्म।
तो इन चीज़ जगहों पे कहीं न कहीं ये हमारी ये रही है कि बरसात में तो बहुत अच्छे हैं।
हम्म।
हमने बेतरतीब तरीके से अपने जंगलों को हटाया और बिहार के साथ सबसे बड़ी चीज़ है कि इनकी गरीबी अपने आप में बड़ी रही। तो अब तक सरकार के जितने सारे कार्यक्रम आए हैं उसमें सबसे अच्छे गरीबी उन्मूलन के कार्यक्रम में अगर देखेंगे तो वाटरशेड डेवलपमेंट का मॉडल है। उस वाटरशेड डेवलपमेंट के मॉडल से हम लोग अगर देखा जाए तो उन पहाड़ी दुरूह क्षेत्रों में उन्हें सतत पानी मिल सके, जो वाटर डिफिशिएंट कम्युनिटीज़ है, जो सोसाइटीज़ है उस रीजन के, उन्हें वाटर सफिशिएंट या वाटर सरप्लस कैसे बनाया जाए। तो फील्ड कंडीशंस में वर्षा जल संचयन का मेरा सबसे बड़ा मुहिम है, चाहे मुंगेर हो, बांका हो, जमुई हो।
जी। हम्म।
तो इन जगहों पे, और ये तभी संभव है जब हम ग्रामीणों की सहभागिता रहे, क्योंकि यहीं पर आपको मैं फिर से याद कराना चाहूँगा कि ये विकास की जो अवधारणा है उसमें हम सभी सहभागी हैं। तो हम अपने Paryawaran को अच्छे रख सकें, इसमें हमारी सहभागिता बहुत ही महत्वपूर्ण आयाम देता है। पूर्व में कुछ पद्धतियाँ हुई कि जिसके कारण आहार जो हमारे पारंपरिक जल प्रबंधन के तौर तरीके थे दक्षिण बिहार में, वो विज्ञान और तकनीक के आने से कहीं न कहीं हमारे और बदलाव आया।
जी।
वो बदलाव आया तो बहुत सारे आहार, तालाब, कुछ नदियाँ विलुप्त हो गईं।
बदलाव आया, जी।
अब इन सभी चीज़ों को फिर से रीजनरेट करना हो, क्योंकि पुनर्स्थापित अगर नहीं करेंगे आहार तालाब तो ये हमारे लिए सर्वोत्तम है। साधन इस लेकर के है और ये हमारी पौराणिक, चाहे हम अगर लें तो हमारे अपने मौर्यन मौर्य वंश से लेकर आहार पाइन की जो व्यवस्थाएं हैं वो सबसे, और इसी चीज़ को देखकर बिहार सरकार ने भी अपने आयाम चला रखे हैं। आहार पाइन का एक खास
जी।
माइनर इरिगेशन डिपार्टमेंट के साथ इनका एक परियोजना भी चलता रहता है आहार पाइंस का।
जी।
तो आहार और पाइंस हमारे लिए सबसे सशक्त माध्यम है जो उन क्षेत्रों में ज़्यादा से ज़्यादा खेतों को दो फसला कर सके। उनके ये वाटरशेड में जो हमारी सिद्धांत है वो है कि हम प्राकृतिक संसाधनों के साथ-साथ उनके आ, कहा जाए तो उनके रेस्टोरेशन की और उसके बचाने के, संरक्षित करने के, हमारे जो मानव है उनमें और विकसित करने की बातें, क्योंकि एक दूसरे के प्रति जो सहभागिता का व्यवहार है, कहीं न कहीं संस्थानिक विकास की जो आवश्यकता है वो उन्हें करते हैं, और जितना पशुधन है उसके भी सम्यक तारतम्य स्थापित किया जाए और लोगों के बीच मौसम अनुकूल के साथ साथ उन्हें उन्नत खेती लाकर उनकी आय सृजन की जो क्षमता है उनमें और उन्नत किया जाए, ताकि इनकी लाइफ, इनकी ज़िंदगी और बेहतर हो सके।
जी बिल्कुल, उसको बचाने के तरीके जो। हम्म हम्म। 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 जी सर, एक और बहुत महत्वपूर्ण सवाल है, बहुत सारे दर्शक ये जानने की भी कोशिश कर रहे हैं कि सर Paryawaran पर तो हम चर्चा कर ही रहे हैं, लेकिन इसके प्रकार क्या हैं सर? Paryawaran के प्रकार प्रकार क्या होते हैं, ये भी हम आपसे जानना चाहेंगे।
देखिए, अगर दो चीज़ें, सबसे पहला प्रकार जो है Paryawaran की जो बातें हो जाती है वो है एक तो बाह्य आव, दूसरा जो थोड़ी सी आध्यात्मिक की तरफ ले जाते हैं वो हो जाता है आंतरिक Paryawaran, कि आखिर हम इतने अशांत क्यों रहते हैं।
जी।
ये अशांति के पीछे भी हमारा कहीं न कहीं जो बाह्य तारतम्य है वो कहीं अव्यवस्थित होता है तो हमारा आंतरिक होता है। हम लोग बिहार में काफ़ी भाग्यशाली हैं कि आंतरिक Paryawaran के बहुत कम है, बहुत जो कहा जाए कि न्यूरोटिक डिजीजेज और न्यूरल डिजीजेज काफ़ी कम है।
जी।
अब बात आती है कि बाह्य Paryawaran में जो दो चार चीज़ें बन जाती है कि हमारे जल से लेकर है कि जल प्रदूषण की बातें हो जाती है, वायु प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, वायु ध्वनि प्रदूषण के साथ साथ ये जो वायु प्रदूषण है इसमें तरह तरह के जो गैस है ये इन सभी को, और हमारी मिट्टी का प्रदूषण, तो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट, तो कहीं न कहीं हमें अपने Paryawaran को व्यवस्थित रखने के लिए ज़रूरत है कि हम अपने वेस्टेज को, अपने कूड़ा करकट को भी व्यवस्थित ढंग से उसका डिस्पोज ऑफ करें।
बिल्कुल।
आपने देखा होगा कि सरकार की बड़ी अच्छी अब ये है कि गीला कचरा एक तरफ, प्लास्टिक कचरा एक तरफ, तो ताकि ये सॉर्टिंग हो जाती है। तो ये जितना हम एक दायित्वपूर्ण नागरिक की भूमिका में आएँगे उतना ही हमारा रहन सहन, हमारा समाज प्रकृति के तारतम्य से रहेगा और हम अपने आने वाले जो भी समस्याएँ हैं उसे कहा जाए तो नेचर बेस्ड सॉल्यूशंस लेकर ही आएँगे।
जी बिल्कुल। यानी सर Paryawaran को अगर हमें बचाना है, Paryawaran को संरक्षित करना है और एक बेहतर Paryawaran में जीवन व्यतीत करना है, तो इसमें आने वाले समय में सर हम बहुत कम शब्दों में आपसे ये जानना चाहेंगे कि इस Paryawaran को बचाने के लिए युवा अपनी भागीदारी को कैसे निर्धारित करें।
देखिए, संसार में युवा ही सबसे ज़्यादा ऊर्जावान है और युवाओं की जैसी सोच रहती है वो बहुत कुछ हमारा विकास का मार्ग प्रशस्त करता है। युवाओं की सबसे बड़ी भागीदारी है कि वो जितने अपने अच्छे नागरिक का दायित्व निभाएंगे, चाहे पौधे के वृक्ष अभिभावक का रूप में, सरोवर अभिभावक के रूप में, उनके पास से जो नदियां जाती है उसके, उन्हें प्रदूषित होने से जितना बचाएंगे,
जी।
जितना संरक्षित कर सकते हैं,
जी।
साथ ही साथ जो हमारे प्राकृतिक तारतम्य से जितने तकनीक हैं उन चीज़ों को अपनाते हैं, एक उनकी कहीं न कहीं सोच प्रकृति के प्रति जो है वो हमारी प्रकृति आधारित रहेगी तो हम निश्चित तौर पे, क्योंकि तभी हम पेड़ पौधे लगाएंगे, हम एक दूसरे से उतने ही अच्छे ढंग से आपस में मिल सकेंगे, जिसे मैं कहूँ तो कि आंतरिक Paryawaran का और विकसित होगा।
जी। जी। बिल्कुल। जी। जी।
तो यहाँ पर सौहार्द की बातें होती है कि ये सौहार्द जैसे ही बढ़ेगा समाज उतना ही सम्यक और विकसित रहेगा।
बिल्कुल। हम्म। बहुत बहुत शुक्रिया किशोर कुमार जी आपका इस कार्यक्रम में आने के लिए और इतनी अच्छी बातें बताने के लिए। तो साफ तौर पर दर्शकों आपने सुना कि इस Paryawaran संरक्षण के कार्यक्रम को लेकर के जो हम चर्चा कर रहे थे, यानी पर-, Paryawaran से जुड़े रिलेटेड जो भी आपके मन में प्रश्न थे उनका सही जवाब आपको उम्मीद है कि मिल चुका होगा। Paryawaran को बचाना है तो हम युवाओं को सबसे पहले आगे आना होगा और Paryawaran अगर सुरक्षित नहीं रहेगा तो फिर हमारे जीवन में भी बहुत सारे संकट आ जाएंगे। तो चलते-चलते एक बात और मैं आप तमाम दर्शकों से कहना चाहूँगा कि आप जिस तरह से किसी के पास जाते हैं, किसी से मिलते-जुलते हैं, तो Paryawaran को अगर आपको बचाना है तो आप किसी महंगे उपहार को प्रदान ना करें, बल्कि एक छोटा सा पौधा आप उसे उपहार स्वरूप दे सकते हैं, जिसके बाद वो छोटा सा पौधा जो है वो पेड़ बनेगा और उससे हमें, आ, ऑक्सीजन मिलेगा, वो बड़ा होगा तो हमारा Paryawaran भी सुरक्षित होगा, समृद्ध होगा, हमारा देश बड़ा होगा। उम्मीद है आपको ये कार्यक्रम पसंद आया होगा। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।